हेलो एवरीवन, हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब बढ़िया हो। मेंस की तैयारी जोर शोर से चल रही हो, एकदम धाकड़ वे में। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है लेक्चर नंबर सिक्स, वो है insurgency in north east India पर। ये पार्ट वन है इस सीरीज़ का। तो फटाफट एक बार रिकैप कर लेते हैं हमेशा की तरह। तो हमने लास्ट लेक्चर में देखा था जो गवर्नमेंट स्टेप्स हैं, जो सरकार के स्टेप्स हैं नक्सलिज्म और नक्सलवाद को ख़त्म करने के लिए, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, इसको ख़त्म करने के लिए सरकार के क्या स्टेप्स हैं हमने वो देखा और हमने उनको डिस्ट्रीब्यूट किया डेवलपमेंट और सिक्योरिटी के अंदर। उसके अंदर अलग-अलग सेक्शंस हैं। मेन मेन मैं आपको बता दूं, मीडिया एक्शन प्लान है, सिविक एक्शन प्लान है, फिर उसके बाद सिक्योरिटी रीइंबर्समेंट जो स्कीम है, और उसके बाद कुछ कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर जो रोड वाली, मोबाइल टावर वाली ऐसी। फिर हमने बैकग्राउंड भी देखा कि ये कैसे शुरुआत हुई थी, इसके प्रति हमारी जो अप्रोच है वो कैसे थी। पहले सिर्फ सिक्योरिटी पे ध्यान दे रहे थे, लेकिन पिछले 10-15 साल में डेवलपमेंट पे भी बहुत ध्यान दिया जा रहा है। सेंटर और स्टेट, केंद्रीय और राज्य सरकार है वो कैसे तालमेल रख रही हैं। फिर हमने डिटेल में स्कीम्स को देखा। फिर सक्सेस स्टोरी थी बिहार की, अरुणाचल की, सॉरी आंध्र प्रदेश की, राइट, और आपको याद हो तो झारखंड, छत्तीसगढ़, ये सब हमने डिस्कस करी, वेस्ट बंगाल। फिर हमने देखा आउटकम्स। आउटकम्स ये है कि वायलेंस गिर रहा है, सरेंडर बढ़ रहे हैं। वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड पे हमने ये देखा था डेवलपमेंट, सिक्योरिटी, साइकोलॉजी, फंडिंग, सब पे अटैक करना पड़ेगा, पूरा होलिस्टिक वे में काम करना पड़ेगा, लोगों के साथ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करने रख, रखने पड़ेंगे। फिर हमने देखा कि सलवा जुडुम क्या था, ये कैसे स्टार्ट हुआ था, किसने स्टार्ट किया था और इसको बेसिकली रोका क्यों गया। आर्मी को डिप्लॉय क्यों नहीं करना चाहिए, ये भी हमने रीज़न देखे, क्यों करना चाहिए ये भी रीज़न देखे। बैलेंस्ड कंक्लूजन आप ये दे सकते हो कि अभी इसकी ज़रूरत नहीं है, ये एक लास्ट चॉइस है, बस ज़रूरत पड़ी तो करेंगे जब सब कुछ ख़त्म हो जाए, जब कुछ भी यू नो, जब सारे साम दाम दंड भेद लगा दो उसके बाद ये। अब आते हैं आज के लेक्चर पे, insurgency in north east India, ये नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो ये इंट्रोडक्शन है इस लेक्चर का, इस टॉपिक का। तो पहले हम इसके मैप को समझ लेते हैं फटाफट। तो NORTH-EAST रीजन में भारत के आठ स्टेट हैं, आठ राज्य हैं। अरुणाचल, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा और सिक्किम, और थोड़ा सा वेस्ट बंगाल का पार्ट भी आता है। और जो पहले ये जो मैंने आपको एकदम राइट साइड में जो स्टेट्स हैं, ये सात स्टेट, इनको सेवन सिस्टर्स बोला जाता है। और लैंग्वेज यहाँ पे मोस्टली तिब्बतो बर्मन है, तिब्बतो बर्मन।
मतलब यहाँ से ओरिजिन हुई है भाषा यहाँ की। और ये जो रीजन है NORTH-EAST रीजन है, बहुत ही खूबसूरत रीजन है, बहुत वाइब्रेंट कल्चर है, बहुत सारी डाइवर्सिटी है, एथनिसिटी में डाइवर्सिटी है, काफ़ी सारे रिलीजन्स हैं, ट्राइबल ट्राइब्स बहुत सारी हैं। तो जहाँ आपको पता है ट्राइब होती हैं, काफ़ी सारा कल्चर उनका अलग होता है, एकदम यूनिक कल्चर होता है। NORTH-EAST बेसिकली एक पैराडाइज है और अपनी नेचुरल ब्यूटी के लिए भी जाना जाता है, जैसा मैंने अभी कहा, राइट। इनकी वाइल्ड लाइफ बहुत अच्छी है, यूनिक है और लोग तो है ही, कल्चर से भरा पड़ा है ये रीजन। तो इसकी अगर डेवलपमेंट हो तो टूरिज्म तो यहाँ पे बहुत यू नो फूल सकता है, अच्छे से एक्सप्लॉइट किया जा सकता है इसको। फिर इसका अगर हम देखें कि इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है इस रीजन का, यहाँ पे ऑयल, कोल, फिर यहाँ पे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के प्लांट्स, ज़मीन यहाँ पे अच्छी है, फर्टाइल है, टी का यहाँ पे बहुत फेमस प्रोडक्शन होता है, राइट। फिर और भी कुछ ऐसे एनेक्डोट्स मैं आपको बताऊँ छोटे-छोटे तो फैक्ट्स। यहाँ पे वर्ल्ड की, दुनिया की, दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है मजूली में, असम में, असम में मजूली में सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है। और सबसे क्लीन, सबसे साफ सुथरा गांव एशिया का मावलिनोंग में है, शिलोंग में, मेघालय में। ओके, मावलिनोंग, इसको ये स्पेलिंग थोड़े से अलग हैं, मावलिनोंग, राइट। तो इतना कल्चरली देखो, इतनी सारी इंपॉर्टेंस है इस चीज़ की, और ये इसमें इन चीज़, ये चीज़ें हैं, बट मतलब Insurgency के बावजूद तो इतना कल्चरली और एथिकली, एथनिकली ये इतना डाइवर्स है। 200 से ज़्यादा यहाँ पे एथनिक ग्रुप हैं, बहुत सारी भाषाएँ हैं, सोशल कल्चरल आइडेंटिटीज़ है लोगों की अलग-अलग। तो ये जो रीजन है ये वैसे 8% है देश का, जोग्राफिकली 8% है और 4% इसमें पॉपुलेशन है भारत की। अब आप सोच रहे होगे एथनिक, एथनिक क्या है? एथनिक या देखिए एथनिक ग्रुप जो होता है या एथनिसिटी, ये जो टर्म्स है ये एक ही चीज़ है। एथनिसिटी या एथनिक ग्रुप क्या होता है, ये कुछ लोग होते हैं, लोगों का ग्रुप होता है जो एक ही लैंग्वेज, एक ही कल्चर, सोसाइटी, रहने सहने का तरीका, हिस्ट्री उनका, रि-, रिलीजन आप बोल सकते हो। तो ये सब जब कुछ लोगों का एक जैसा होता है तो वो एक एथनिसिटी के कहलाते हैं, समझे? तो मतलब क्या है कि कैरेक्टरिस्टिक होती हैं कुछ ग्रुप की, किसी एक ग्रुप की, और उनका जब एक जैसा कल्चर, रिलीजन, मान्यताएँ होती हैं, एंसेस्ट्री एक जैसी होती है, तो वो एक एथनिक ग्रुप बन जाता है। जैसे अगर मान लो आपकी, आप 10 पीढ़ी से एक ही जगह पर रह रहे हो तो आपका वो एथनिक ग्रुप हो जाएगा। ओके, आई होप ये समझ गए हो आप। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब ये भारत से कैसे कनेक्टेड है, ये रीजन जो है भारत से कैसे कनेक्टेड होता है? ये एक बहुत ही पतली सड़क है, मतलब सड़क क्या रीजन है, मतलब अगर आप ज्योग्राफी के हिसाब से देखो तो ये मात्र तेईस किलोमीटर पड़ता है ये रीजन। ये एक कॉरिडोर है, इसको चिकन नेक कॉरिडोर बोलते हैं, मुर्गी की गर्दन टाइप्स इसका नाम है, इसको बोलते हैं सिलीगुड़ी कॉरिडोर। ये सेवन सिस्टर्स को सेंट्रल इंडिया से कनेक्ट करता है। फिर यहाँ पे अगर ज्योग्राफी के हिसाब से देखें, जैसे ये फीचर ज्योग्राफिकल फीचर है, NORTH-EAST India ज़्यादातर हिली एरिया है, आसाम के अलावा मैक्सिमम हिली एरिया है और काफ़ी ज़्यादा रूरल है ये एरिया, NORTH-EAST एरिया, और ज़्यादातर ट्राइब्स हैं। तो इसीलिए बहुत ज़्यादा इशू होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया ट्राइब्स के लिए क्या इशू हो रहा है, उन पे आइडेंटिटीज थोपी जा रही है, उनको बोला जा रहा है आप मेन स्ट्रीम का पार्ट बनो, लेकिन ट्राइब्स को फ़ायदा नहीं बताया जा रहा उस चीज़ का, और उनसे उनका ट्रेडिशनल जो हक है वो भी छीन लिया जा रहा है। ये सब इशू चलो हमने डिस्कस कर लिए, तो यहाँ पे भी ये बहुत इश्यूज आ रहे हैं। फिर अब थोड़ा इंटरनेशनल एंगल से देख लेते हैं फटाफट। भारत का जो ये रीजन है वो बाउंड्री शेयर करता है, देखो चाइना के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ, बांग्लादेश के साथ, म्यांमार के साथ। तो इस वजह से भी बहुत सारे इश्यूज होते हैं, जैसे हमने देखा है चाइना की वजह से और भूटान का जो रीजन है यहाँ पे, वहाँ पे कितने इश्यूज आते हैं। जैसे डोकलाम 2017 में, डोकला जो, ढोकाला उसका मतलब एक्चुअल नाम है, वो जो साइट है वहाँ पे इंडिया चाइना का मतलब झड़प हो गई थी, है ना, डोकलाम प्लेटू के थोड़ा सा नीचे होता ही। फिर यहाँ पे चाइना भी बोलता रहता है ये रीजन मेरा है, अरुणाचल वाला, कुछ कुछ, तो ऐसे ये सब चीज़ें हैं। फिर यहाँ पे ये जो एरिया है NORTH-EAST का बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रैटेजी के हिसाब से। इंटरनेशनल रिलेशन में आपने पढ़ा होगा, एक बस यहाँ मैं फैक्ट बता देता हूँ, 99% बाउंड्री जो है इस रीजन की, जो बॉर्डर है, बॉर्डर वो इंटरनेशनल बॉर्डर है बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना, भूटान के साथ। और 40% जो टोटल भारत का बॉर्डर है ना, टोटल बॉर्डर, उसका 40% तो यहीं पे है। तो इसीलिए ये रीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए, और इसीलिए इसमें सिक्योरिटी भी इतनी इंपॉर्टेंट है। और ये हमारे लिए एक ब्रिज भी है, कहाँ के लिए? साउथ ईस्ट एशिया के लिए। चलो फटाफट एक डेफिनेशन देख लेते हैं। देखो Insurgency क्या होता है। भारत का जो डॉक्ट्राइन है, एक डिफेंस डॉक्ट्राइन जो इसका, और ये सब कन्वेंशनल होता है, मतलब ये एक सब कन्वेंशनल मतलब नॉर्मल जो चीज़ नहीं होती ना, जैसे देखो मुंबई एक अर्बन शहर है, दिल्ली एक अर्बन शहर है, अगर आप गुड़गांव के पास जाओगे तो वो सब अर्बन हो जाएगा, सब अब सब मतलब उसके नीचे।
तो कन्वेंशन से थोड़ा अलग, जो नॉर्मली होता है उससे अलग। ये डेफिनेशन प्रॉपर है, इडसा वेबसाइट से है ये डेफिनेशन, तो you can directly write it in the exam. तो ये क्या होता है, ये ऑर्गेनाइज्ड आर्म स्ट्रगल होता है कुछ लोगों के द्वारा, लेकिन किसके खिलाफ? गवर्नमेंट के खिलाफ, स्टेट के खिलाफ। और इसके अंदर रीज़न क्या होते हैं? आइडियाज़ हो सकते हैं, लोगों के विचार नहीं मिल रहे हों, एथनिक हो सकते हैं, जैसे मैंने बताया कि एथनिक एक ग्रुप होता है लोगों का जिनकी शेयर्ड कल्चर होती है, सबकी एक ही कल्चर होती है, तो वो अपने हक के लिए लड़ रहे हों, या फिर लैंग्वेज का इशू हो, या फिर और कोई सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल रीज़न हो, या फिर फंडामेंटलिज्म हो, मतलब रिलीजन में एकदम लोग बिलीव करते हैं कि नहीं हमारा स्टेट तो रिलीजन के हिसाब से चलना चाहिए, या फिर एक्सट्रीमिज्म। तो सो कोई भी रीज़न हो इनमें से, और वो स्टेट के खिलाफ अगर ऐसा लड़े, है ना, उनके स्टेट के खिलाफ खड़े हों, कई बार इसमें फॉरेन सपोर्ट भी होता है, तो उसको Insurgency बोलते हैं। तो अब इसमें और एक और पॉइंट क्या है, जो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं, जैसे चाइना इंटरफेयर करता ही होगा NORTH-EAST की Insurgency में, तो इस वजह से इसको कैटलिस्ट मिलता है। कैटलिस्ट तो केमिस्ट्री का कंसेप्ट है, मतलब इसको एक तरीके से सपोर्ट मिलता है। और नॉर्थ में अगर आप देखोगे जम्मू एंड कश्मीर में, तो वहाँ पे ऑब्वियसली पाकिस्तान सपोर्ट करता है। तो Insurgency ये होती है। एक्सट्रीमिज्म हमने पढ़ा है, जब भी कोई इंसान या ग्रुप या देश कोई भी एकदम एक्सट्रीम विचार रखे, पॉलिटिकल या रिलीजियस। मिलिटेंसी क्या है, ये हमने शायद पहले नहीं पढ़ा है। ये एक कंडीशन है जिसमें आप वायलेंस को यूज़ करते हैं, बस सिंपल, बंदूक उठा लेते हो आप इसमें। तो इसमें इंडिविजुअल या ग्रुप वायलेंस करने लग जाता है और इसके अंदर आता है टेररिज्म या फिर Insurgency, इसका पार्ट होते हैं, इसके टाइप हैं मिलिटेंसी, टेररिज्म और Insurgency, ये है। ऑलराइट, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ, अ, उल्टा मतलब, मतलब, अ, Insurgency में भी एक्सट्रीमिस्ट हो सकते हैं जो हमला ना करें, समझ रहे हो। तो Insurgency में ऐसा नहीं है कि जो भी मतलब गोली चला रहा है वो इंसर्जेंट है। इंसर्जेंट वो भी होते हैं जो आइडियोलॉजी रखते हैं, एक्सट्रीम आइडियोलॉजी। आई थिंक थोड़ा सा यहाँ पे एक इंसर्जेंट तो इंसान हो गया, नहीं Insurgency अगर हो रही है ना, जैसे, जैसे माओइज्म है, अगर वो एक Insurgency है, NORTH-EAST में अगर Insurgency हो रही है, तो लोग जो विचार करने वाले हैं ना, जो लोग सिर्फ थॉट रखते हैं कि हाँ हमें अलग से स्टेट चाहिए, तो वो वाले भी इंसर्जेंट हो गए। ज़रूरी नहीं है कि इंसर्जेंट जो हैं सिर्फ वायलेंस करते हों, वो थिंकिंग भी रख सकते हैं जो देश के खिलाफ जा रही हो। अच्छा, फिर NORTH-EAST में जो रीजन है उसके अंदर कन्फ्लिक्ट्स क्या-क्या हैं, किस टाइप के हैं, कैटेगरीज क्या हैं। पहला तो है एक नेशनल ये बोलते हैं कि भाई हमारा तो अलग से देश होना चाहिए, हमारा होमलैंड ही अलग है, हमारे, हम भारत के साथ आइडेंटिफाई नहीं करते हैं। ये कि जैसे कौन है, यू एल एफ ए, पढ़ेंगे इसके बारे में ब्रीफली, असम में national socialist council of Nagaland, N S C N. तो जो एन एस सी एन वाले हैं वो भी अलग चाहते हैं अपना रीजन, सॉरी वो थोड़ा डिस्टर्ब हो गया आई थिंक। तो एन एस सी एन जो है एक वो भी इशू देता है नागालैंड में। एथनिक कन्फ्लिक्ट्स, एथनिक मैंने आपको टर्म अभी समझा दी। इसमें क्या होता है, जो ट्राइबल्स होते हैं, जो ग्रुप हैं, कोई भी ग्रुप है, वो अपने कल्चर को डोमिनेट रखना चाहता है या फिर अपने कल्चर को आगे रखना चाहता है, बस इसमें ये होता है। एथनिक मतलब जिनका कल्चर सेम होता है, तो एथनिक कन्फ्लिक्ट में क्या होता है, वो लोग अपना ही कल्चर आगे रखना चाहते हैं, सीधी सी बात, समझ गया ना। तो ये कन्फ्लिक्ट बहुत देखा जाता है, असम में तो बहुत देखा जाता है। Sub regional conflicts, sub regional मैंने आपको समझाया, जैसे अगर दिल्ली मेट्रो, मेट्रो सिटी है या अर्बन सिटी है तो गुड़गांव या उसके आसपास के एरिया नोएडा सबर्बन कहला सकता है। जैसे मुंबई है तो Thane is suburban city, Ghatkopar is a suburban city, ऐसे। तो सब रीजनल कन्फ्लिक्ट्स मतलब एक रीजन के अंदर छोटे-छोटे रीजन भी अपना नाम बढ़ाना चाहते हैं, उनके बीच में कन्फ्लिक्ट हो रहा है। तो ये क्या है, इनकी भी अपनी इच्छा ही है, ये भी फिर स्टेट गवर्नमेंट से लड़ने लग जाते हैं, क्योंकि वो स्टेट से लड़ेंगे ना, डायरेक्ट सेंटर से नहीं, सब रीजनल है, ये रीजनल नहीं है। जैसे कि United People's Democratic Solidarity in Assam. तो ये कन्फ्लिक्ट्स को हम ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, एक स्ट्रक्चर में दे सकते हैं। फिर आते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पे। थोड़ा सा अगर हमें समझ में आएगा कि हिस्ट्री क्या है, ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो अब समझ में आएगा कि ये कितना जायज़ है या नहीं जायज़ है और इसको कैसे टैकल करना चाहिए। वही बात है ना, जब तक आपको किसी चीज़ की जड़ नहीं पता आप उसको हटाओगे कैसे। तो देखो ये रीजन जो है एथनिकली, एथनिक आपको समझ में आया है कि आई होप, एथनिकली, लिंग्विस्टिकली भाषा के हिसाब से, कल्चर के हिसाब से भारत से बहुत अलग है। मतलब जो <clears throat> मेनलैंड इंडिया है, जो उसका कल्चर है उससे काफ़ी अलग कल्चर है। लेकिन ये जो कल्चर है और एथनिसिटी है, ये एक प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा डायरेक्ट कन्फ्लिक्ट नहीं होता इससे। और इशू क्या आ जाता है, जब भारत इंडिपेंडेंट हुआ था और उसके बाद जब स्टेट बाउंड्रीज बन रही थी, तब ये जो एथनिक जो थे ना आइडेंटिटीज लोगों की, जो कल्चर था, डाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा है, उसको ध्यान में रख के बंटवारा नहीं हुआ स्टेट्स का।
मतलब एक प्रॉब्लम एरिया ये है NORTH-EAST में कि जब टेरिटरी ऑर्गेनाइज हुई थी तो एथनिक और जो कल्चरल इनकी रिक्वायरमेंट्स थी वो इग्नोर हो गई थी 1950 के, अ, दशक में। इस वजह से सं-, अनस-, असंतुष्टि है लोगों में, क्योंकि वो अपनी आइडेंटिटी नहीं आगे ला पा रहे। समझ रहे हो आप? जैसे पंजाब की एक तरीके से आप बोल सकते हो एक आइडेंटिटी है जनरली, लेकिन असम में ऐसा नहीं है, अरुणाचल में ऐसा नहीं है। ऐसे खासकर नागालैंड और ये मणिपुर एरिया जो है इसमें बहुत ऐसे प्रॉब्लम आते हैं कि लोगों, अप, लोग अपनी आइडेंटिटी नहीं बोल पाते, एक ही स्टेट में कई सारे ग्रुप हैं। तो ये है यहाँ पे इशू। अब इंडिपेंडेंस से पहला कैसा हाल था? देखो, सौ से ज़्यादा ट्राइबल ग्रुप हैं NORTH-EAST में, सौ से ज़्यादा ट्राइबल ग्रुप, उन सबका अपना कल्चर है, सबकी अपनी हेरिटेज है, सबका अपना कस्टम्स है, सबकी अपनी रीति रिवाज है। ब्रिटिशर्स के टाइम में क्या होता था, ये बहुत सारा, बहुत इनकी मेजॉरिटी थी, क्योंकि यहाँ ट्राइबल्स ही रहते थे, नॉन ट्राइबल्स नहीं थे, समझ रहे हो? तो मेजॉरिटी कौन था? ट्राइबल्स। तो ब्रिटिशर ने क्या किया, इनको एक अलग से स्टेटस दे दिया कि आप अलग से अपना रहो और हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, हम आपका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डिस्टर्ब नहीं करेंगे, आपकी सोसाइटी डिस्टर्ब नहीं करेंगे, और दूसरों को आने भी नहीं देंगे। ब्रिटिशर्स ने ये भी किया, आउटसाइडर्स अलाउ नहीं थे यहाँ पे कि यहाँ इस एरिया में आके वो लोग लैंड खरीद सकें। बट ब्रिटिशर्स ने फिर बहुत शाणे हैं, वो तो आपको पता ही है, उन्होंने अपना कुछ ना कुछ खुजली तो करनी थी। तो उन्होंने क्या किया, क्रिश्चियन मिशनरीज जो उनके एक तरीके से प्रीस्ट होते थे, जो दूसरी जगह पे जाके क्रिश्चियनिटी फैलाते थे, वो यहाँ पे आ गए। उन्होंने स्कूल बनाए, उन्होंने हॉस्पिटल बनाए, चर्चेज बनाई। तो मिशनरीज जो थे बहुत सारे चेंजेस लेकर आए, बहुत सारे प्रोग्रेसिव आइडियाज़, नए नए न्यू न्यू मॉडर्न आइडियाज़ लेकर आए। किनके मन में? Tribal youth. तो इससे क्या है, ब्रिटिशर्स ने एक फ़ायदा उठाया कि भारत के खिलाफ कर दिया उनको, समझ रहे हो? जो नेशनलिस्ट थे वो यहाँ पे असर नहीं डाल पा रहे थे। ये जो एरियाज थे ये क्योंकि यहाँ पे मिशनरीज आ गए थे, तो यहाँ पे वो लोग फिर ब्रिटिशर्स का जो कल्चर थे उसको सपोर्ट करते थे। तो ये पॉलिसी बहुत बड़ा रीज़न है कि ये लोग जो NORTH-EAST एरिया है ये हमारे से या तो भारत के दूसरे पार्ट से थोड़ा आइसोलेटेड है, कल्चर मिक्स नहीं हो पाए हमारे, ये प्रॉब्लम है। फिर से एक बार बता देता हूँ, जो ब्रिटिशर्स की पॉलिसी थी मिशनरीज को लाने की और दूसरे लोगों को बाहर करने की, उस वजह से जो इंडियन नेशनलिस्ट थे इंडिपेंडेंस से पहले, वो इनको NORTH-EAST एरिया को भारत के स्ट्रगल में ला नहीं पाए ज़्यादा, और इस वजह से आइसोलेशन ज़्यादा बन गया, ये जो पॉलिसी थी ब्रिटिशर्स की। तो इस वजह से मोस्टली कोई भी social, cultural, political, religious, even के मतलब धंधा करने का भी कोई तो वो नहीं था कॉन्टैक्ट, बिजनेस कॉन्टैक्ट भी नहीं थे। तो इंडिया का जो फ्रीडम स्ट्रगल हुआ, स्ट्रगल पूरा 50-70 साल का जो भी स्ट्रगल था, और उसके बाद जो इतना इम्पैक्ट आया भारत में दूसरी जगहों पर, वो यहाँ पे आ ही नहीं पाया। तो इसीलिए यहाँ पर वो फीलिंग नहीं आ पा रही थी कि ये एक आज़ाद देश का पार्ट है, क्योंकि इनके लिए कुछ ज़्यादा चेंज ही नहीं हुआ। और ये पॉलिसी ब्रिटिशर्स की भी थी, वो चाहते ही नहीं थे कि भारत के नेशनलिस्ट यहाँ पे इंडिपेंडेंस के लिए कुछ कर सकें। तो भारत के ज-, भारत का जो ये हिस्सा है NORTH-EAST, इंडिपेंडेंस से पहले इनके लिए आउटसाइडर्स पता है कौन थे? सिर्फ ब्रिटिशर्स, मतलब इनके लिए दुनिया बाहर वही थी। तो यहाँ पे जो इनकी वो थी एक तरीके से आप कह सकते हो एलिजियंस जो है, मतलब ये लोग किस चीज़ को मानते हैं, तो वो भारत का जो नया देश बना था आज़ाद भा-, भारत, वो उसके लिए आया ही नहीं, फीलिंग ही नहीं आई। उसके बाद ईस्ट पाकिस्तान बन गया तो और फीलिंग नहीं आई। तो फिजिकल कनेक्शन, क्योंकि इसकी वजह से वो बांग्लादेश, मतलब वो जो रीजन मैंने आपको दिखाया, इसलिए सिलीगुड़ी कॉरिडोर दिखाया मैंने आपको, तो भारत से कनेक्शन इनका बहुत टूट गया और बहुत कम हो गया, लिमिटेड हो गया, ठीक है। तो ये इशू है इंडिपेंडेंस से पहले। अब इंडिपेंडेंस के बाद क्या हुआ, सेंटर ने देखो जो केंद्रीय सरकार थी उन्होंने ये तो काम किया कि लोगों से मिला जाए, और इसी चीज़ के लिए सिक्स्थ शेड्यूल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का इस रीजन के लिए दिया गया, और बोला कि आप अपने आप अपने ऊपर राज कर सकते हैं, आपको ऑटोनॉमी दी जाएगी। फिर यहाँ पे डीसेंट्रलाइजेशन भी कर दिया, रीजनल काउंसिल्स भी बनाए गए। तो थोड़ी सी हिस्ट्री मैं आपको बता दूं, पहले सिर्फ असम था और एक यूनियन था। यूनियन टेरिटरी कौन सी थी? नेफा करके, नीफा नेफा जो भी बोल सकते हो, NORTH-EAST फ्रंटियर एजेंसी। तो वो पूरा NORTH-EAST था और असम था। उसके बाद नेफा को अरुणाचल प्रदेश का नाम दे दिया और एक सेपरेट स्टेट बना दिया 1987 में। तो नीफा डेवलप हो रहा था, ओके। तो नीफा जैसे जैसे डेवलप हो रहा था, दूसरी कंट्री के साथ भी कांटेक्ट बढ़ रहा था, लेकिन ट्राइबल्स के इशू फिर भी आने लगे, फिर भी आने लगे। तो ये ट्राइबल्स का जो इशू है, ये तो मैंने थोड़ा आगे की बात बता दी 1987, लेकिन ये जो देखो नीफा के अब-, अभी तक बंटवारा नहीं हुआ उसका, ओके, वो चेंज नहीं हुआ अरुणाचल में। तो ये जो काम चल रहा है डेवलप हो रहा था दूसरे मतलब अपने हमारे जो मतलब भारत के साथ डेवलप हो रहा था, लेकिन जो ट्राइबल एरियाज थे जो असम के पार्ट थे उसमें बहुत इश्यूज आ रहे थे। तो 1950s में अराउंड 55-56 के पास एक, अ, अंगामी जापू फिजो थे, ए जेड फिजो, इनका फोटो मैंने अगली स्लाइड में रखा है। ए जेड फीजो जो थे इन्होंने रिवोल्ट कर दिया नागालैंड में, और उसके बाद वो फैल गया मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय सब रीजन में। फिर 1960 में असमीज ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी स्टेट की, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी। इससे और रिएक्शन आ गया, ट्राइबल जो डिस्ट्रिक्ट थे ना उनमें और इशू आ गया कि ये क्या कर रहे हो तुम। तो काफ़ी सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज थी वो असमीज और बंगाली जो लोग थे वहाँ पे उनसे एलियनेट हो गई, मतलब दूर हो गए। और क्योंकि ट्राइबल्स का अपना ही था ना सब कुछ, लैंग्वेज अलग, कल्चर अलग, तो ट्राइबल अपनी आइडेंटिटी खोने के डर के मारे अ, ये सब मतलब Insurgency में पार्ट लेने लगे या फिर एक अलग स्टेट की डिमांड करने लगे। तो ये यहाँ पे इशू है। तो अंगामी जापू फिजो है ये, इनको नागास बोलते हैं, father of the Naga nation. तो इन्होंने रिवोल्ट, वायलेंट रिवोल्ट इन्होंने ही स्टार्ट किया था। फिर और क्या हुआ, बहुत सारे डेमोन्स्ट्रेशंस हुए, एजिटेशंस हुई। 1969 में, में यही डिमांड्स वगैरह के चक्कर में ही 1969 में, 69 में मेघालय बना दिया गया आसाम से। लेकिन उस टाइम इसको पूरी, पूरा स्टेटहुड नहीं दिया था, ऑटोनॉमी थी, लेकिन ऑटोनॉमी थी। बाद में मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा स्टेटहुड बन गए 1972 में। फिर नागालैंड, मिजोरम में भी वो बोल रहे थे नहीं नहीं हमें स्टेट चाहिए, अलग स्टेट चाहिए। तो नागालैंड को भी 1963 में पहले ही मिल गया था, फिर मिजोरम को भी 1987 स्टेट मिल गया था, और नीफा को 87 में अरुणाचल प्रदेश का नाम दे दिया था। तो ये इनकी एक बहुत शॉर्ट हिस्ट्री है, राइट। तो ये सीरीज का समझ में आई अब, ये कहाँ से इशू आ रहा है इसमें NORTH-EAST में। तो कहाँ से स्टार्ट हुआ, नीफा और असम से। ट्राइबल्स का इशू था, ट्राइबल्स का अप, ट्राइबल्स को अपनी आइडेंटिटी चाहिए। फिर फीजो जो थे उनके लीडर बने, इन्होंने मोर्चा फैलाया, इनके बारे में पढ़ेंगे आगे डीप में। तो ये ओवरऑल स्टोरी है, समझ रहे हो, ये ओवरऑल स्टोरी। अभी स्टेट वाइज देखेंगे तो आपको और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फिर एक all party hill leaders conference है। तो जो हिल एरियाज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे areas, maximum areas hill areas हैं यहाँ पे, तो उन्होंने एक A P H L C, ये A P H L C बनाई 1960 में, और उन्होंने बोला कि हमें अलग से एक राज्य दे दो इंडियन यूनियन में। ये होता है सेसेशनिस्ट लोग जो पूरा अपना एक राज्य चाहते हैं भारत यूनियन के अंडर। वैसे इसका मतलब ये भी होता है कि अलग भी होना पूरा, लेकिन यहाँ पे यही है इसका मीनिंग कि वो अपना एक अलग से स्टेट चाहते थे। इन्होंने इलेक्शन भी लड़े और काफ़ी वोट्स भी जीते। फिर 1969 में मेघालय को मैंने अभी बताया स्टेट विद इन स्टेट दे दिया था इन्हीं की मूवमेंट की वजह से। फिर स्टेटहुड मिला दूसरों को, और ये जो मतलब ये तो हमने पहले डिस्कस कर लिया है। तो ये इनकी मूवमेंट की वजह से हुआ था।
तो अभी देखो सरकार ने काफ़ी सारे सीज़ फायर जो अग्रीमेंट्स हैं साइन किए हैं और बहुत सारे मतलब सरकार ने ये भी अप्रोच रखी है कि बात की जाए, डायलॉग के साथ काम किया जाए और नेगोशिएशन करी जाए लोगों के साथ, वायलेंस को कम किया जाए। तो अगर आप ओवरऑल देखोगे, एक जनरली देखोगे चीज़ों को, तो सिक्योरिटी सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गई है लास्ट पाँच साल में स्पेशली। काफ़ी सारी इंप्रूवमेंट्स आए हैं। 2015 में आपको पता है एक अग्रीमेंट भी हुआ था, वो भी हम देखेंगे। तो काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं पिछले पाँच दस साल में और उसके आ, उसके आउटकम से, उसकी वजह से पिछले पाँच साल में खासकर इम्प्रूवमेंट हुई है, वायलेंस कम हुआ है। तो अभी सिचुएशन क्या है NORTH-EAST में, Insurgency की सिचुएशन क्या है? तो ये ऑफिशियल गवर्नमेंट डेटा है। तो इन्होंने इसके वजह से देखो, सॉरी इसके हिसाब से देखो, वायलेंस जो है कितना ज़्यादा कम हुआ है। आप इंसिडेंट्स को देखिए पहले तो इंसिडेंट्स 1000 से अप्रॉक्सीमेटली 2019 में इकसठ पे आ गए हैं। एक्सट्रीमिस्ट अरेस्टेड काफ़ी कम हो गए क्योंकि उनकी अमाउंट भी कम हो गई है। किलिंग तो काफ़ी गिर गई है क्योंकि अगेन इंसिडेंट्स कम हो गए हैं। तो स्पेशल फोर्सेस की जो डेथ थी 19 में हुई नहीं। सिविलियंस तो बहुत चार हो गए सौ से, सरेंडर भी कम है। तो बेसिकली सब कम हो रहा है क्योंकि अगर वायलेंस करने वाला ही नहीं है तो वायलेंस नहीं होगा। तो ये जो प्रोफाइल है ये है 2012 से 19 तक। तो इस डेटा को आप कहीं पे भी कोट कर सकते हो, ये ऑफिशियल डेटा है। तो और क्या चीज़ें हैं देखो, त्रिपुरा और मिजोरम में तो है ही नहीं, ऑलमोस्ट नो Insurgency, बहुत कम हो गया है और इनमें बहुत इंप्रूवमेंट आई है, इन्होंने बहुत काम किया है। और थोड़ा सा Insurgency बढ़ी है नागालैंड में, लेकिन 2013 से अगर आप देखोगे तो सिचुएशन काफ़ी इंप्रूव हुई है, जैसे इस डेटा में मैंने आपको बताया। और 2018 में सबसे कम इंसिडेंट्स हुए हैं 1997 से। और लेकिन एक इशू ये भी है कि असम, मणिपुर, नागालैंड, इसमें अभी भी इश्यूज हैं और एक कंटिन्यूसली अभी भी इशू बना हुआ है भारत के लिए। 2018 में, अच्छा ये तो मैंने आपको बता दिया, 17 में Insurgency इंसिडेंट फैक्ट्स हैं ये ऑफिशियल अगेन। 2017 से अगर कंपेयर किया जाए तो इंसिडेंट जो हैं वो घट गए हैं 18% 2018 में। ओके, सिमिलरली 25% रिडक्शन है किसमें, डेथ्स में, किसकी, सिविलियन और सिक्योरिटी फोर्सेस की। तो ये भी अगेन ऑफिशियल डेटा है। अब पढ़ते हैं स्टेट वाइज, मतलब हर एक राज्य का थोड़ा थोड़ा ब्रीफ बैकग्राउंड देखते हैं, इश्यूज क्या है।
तो पहले आते हैं नागालैंड में। तो पहली जो Insurgency स्टार्ट हुई थी और जो काफ़ी सिग्निफिकेंट जो है वो नागालैंड के अंदर ही स्टार्ट हुई थी अंडर ए जेड फीजो 1950s में। तो ये आप देख सकते हो मैप नागालैंड, बस इसका पोजीशन देख लो आप, ऐसे डिस्ट्रिक्ट को तो इतना ज़रूरी नहीं है, बट हाँ ये हेल्प करता है मेमोरी के लिए, एक विजुअल लर्निंग के लिए। तो यहाँ पे है नागालैंड। तो नागा Insurgency ये सबसे ज़्यादा टॉप पे कब पहुँची पता है? 1956 में। और आर्म्ड कन्फ्लिक्ट हुआ था, मतलब लड़ाई झगड़ा, गोली आर्म्स के साथ झगड़ा हुआ था पूरा। ये किसने हेड किया था? नागा नेशनल काउंसिल ने। ये क्या चाहते थे? नागा टेरिटरीज भारत से अलग चाहते थे कि वो एक अपना नागालिम करके एक स्टेट बना ले। तो एक तरीके से इसको सॉल्व कैसे करते हैं, एक अप्रोच सरकार ने लगाई है, जैसे गांधीयन अप्रोच जो है, गांधी जी की अप्रोच जो है कि बात करो, नेगोशिएट करो, हार्ट्स एंड माइंड्स लोगों के चेंज करो। तो उसी वजह से बातचीत कर करके, नेगोशिएशन कर करके उनको ऐसा नहीं कि भारत से अलग, लेकिन एक स्टेट दे दिया, नागा स्टेट, इंडियन यूनियन में ही 1960 में, और ये 1963 में इनॉग्रेट हुआ था। मतलब 1960 में नेगोशिएशन पूरी हो गई थी, बट तिरसठ में स्टेट बन गया था। तो अब इसकी स्टोरी देखते हैं फटाफट। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो उसके बाद केंद्रीय सरकार ने नागा एरियाज जो थे उनको बोला कि आओ आप एक स्टेट बनाएं, मतलब आप इसका भाग बनो, इंडिया का पार्ट बनो। लेकिन नागा लोग जो थे वो थोड़ा कुछ कुछ ऐसे बहुत थे लोग उसमें जो सोचते थे कि हम भारत का हिस्सा नहीं हैं। तो उनके लीडर थे फिजो। तो इन्होंने फिर आर्म्ड रेबिलियन इन्होंने ही किया था। किसके अंडर? नागा नेशनल काउंसिल। तो नागास क्या बिलीव करते हैं कि हम भारत के पार्ट नहीं हैं। और अभी जो है फिर स्प्लिट हो गया था फिर अगेन, और उसके बाद एक मैं बताऊंगा वो स्टोरी। उसके बाद क्या बना था, national socialist council of Nagaland. ये नागा नेशनलिस्ट ग्रुप है, मतलब ये चाहते हैं नागा एक अलग से स्टेट, स्टेट चाहते हैं, राज्य चाहते हैं। इनका मेन एम क्या है, एक सॉवरेन स्टेट बनाना। जैसे इंडिया एक सॉवरेन स्टेट है, वैसे ही ये भी एक सॉवरेन स्टेट बनाना चाहते हैं नागालिम, जिसमें सारे नागा पीपल हों, North-EastIndia के और बर्मा के। Burma is Myanmar. तो इशू क्या था, थोड़ी सी हिस्ट्री देखोगे तो ब्रिटिश एरा में नागास को पॉलिटिकल डेवलपमेंट, जैसे मैंने आपको बताया North-East में पूरा दूर थे सब, ब्रिटिशर्स ने मेनलैंड इंडिया, इंडिया से इनको मिलने ही नहीं दिया था, और आउटसाइडर्स भी नहीं आते थे यहाँ पे, सिर्फ क्रिश्चियंस आते थे। तो इनका जो ट्राइबल था वो ब्रिटिश, अगेन ब्रिटिशर्स ने डिस्टर्ब नहीं किया कल्चर, और जो क्रिश्चियंस थे उन्होंने काफ़ी सारी ट्राइब्स को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दिया। ये एक बैकग्राउंड मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है।
अब देखो 45 में क्या हुआ, 1945 में नागा हिल डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बना था नागा ग्रुप्स के लिए, जो भी इन्होंने कलेक्टिव एक ग्रुप बनाया। ये सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए है, आपको याद नहीं रखना है, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए है। 1946 में वो बन गया एनएनसी, जिसकी हमने अभी तक बात करी है, यहाँ पे एनएनसी नागा नेशनल काउंसिल, ये था 46। 45 में कुछ लोगों ने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, उसका दोबारा अगले साल ही नाम चेंज कर दिया, एनएनसी कर दिया। 75 में फिर बात कर करके, नेगोशिएशन कर करके शिलोंग अकॉर्ड हुआ था। क्या हुआ था? शिलोंग अकॉर्ड। ये थोड़ा माइलस्टोन इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या था, इन लोगों ने एक्सेप्ट किया था कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के अधीन रहेंगे, लेकिन यहाँ पर कुछ लोगों ने अग्री नहीं किया। तो जिन लोगों ने अग्री नहीं किया, वहां पे मैंने आपको बताया ना कि एक, अ, टूट गई थी पार्टी, सेपरेशन हो गया था। तो एनएनसी टूट के एनएससीएन में बट गई थी। तो कुछ लोग जो थे काउंसिल के, उन लोगों ने माना नहीं कि भैया ये अग्रीमेंट हम नहीं मानने वाले, तो ये बना दिया इन्होंने फिर NSCN, national, national socialist council of Nagaland. अब ये बट गया किसमें, इसाक मुविया में और खापलांग में, मतलब N S C N I M, N S C N Khaplang. अब मैं आगे से यही बोलूँगा अभी, N S C N I M, N S C N K, और लिख दूंगा साथ में सामने। तो यहाँ पे ये बंटवारा हो गया। 1997 में फिर एक सीज फायर अग्रीमेंट हो गया N S I N, N S C N I M के साथ, और ये अभी तक चल रहा है, एक्सटेंड हो रहा है, इनके साथ काम चल रहा है, बातचीत हो रही है। 2001 में भी सीज फायर अग्रीमेंट हो गया था खापलांग फैक्शन के साथ, जो अभी तक चल रहा है। तो देखो, सीज फायर अग्रीमेंट अलग होता है और पीस अग्रीमेंट अलग होता है, ये बात ध्यान रखना, ये आगे काम आएगा। फिर एक स्टेट बना। नागा लीडर्स जो थे उनके एक मॉडरेट लीडर्स भी थे, जैसे हर बार हमने हिस्ट्री में पढ़ा है मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट दोनों होते हैं, तो फीजो थोड़ा सा एक्सट्रीमिस्ट थे, हार्ड लाइनर थे। मॉडरेट जो थे उनके साथ अग्रीमेंट हुआ, उनका नाम था इम-, इमकॉनग्लिबा आओ। I really don't know pronounce मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं, because I try to find on internet. So in Imkongliba Ao जो थे उनके साथ नेगोशिएशन हुआ था और फिर एक नागालैंड स्टेट बना था 1963 में, ठीक है। तो इस स्टेप की वजह से भारत की यूनिटी इंटेग्रिटी बहुत स्ट्रांग हुई थी, सिक्योरिटी भी स्ट्रांग हुई थी, क्योंकि लोगों के साथ नेगोशिएट करके काम किया गया था, मार काट करके नहीं किया गया था, किसी ने किसी पे थोपा नहीं, ये एक अग्रीमेंट के तहत हुआ था, नॉन वायलेंस के थ्रू हुआ था। और इसी की वजह से जो रेबल्स थे उनका काफ़ी सपोर्ट गिर गया, बिकॉज लोगों ने जब देखा कि विदाउट लड़ाई, लड़ाई झगड़े के बिना जब काम हो सकता है तो फिर क्यों कर रहे हो, और ये भी था कि जो सत, यूनियन सरकार थी, केंद्रीय सरकार थी, उन्होंने फीजो के साथ नेगोशिएट करना भी मना कर दिया था नेगोशिएट करने से, क्योंकि उन्होंने कहा था आप वायलेंस मत करो, आप अलग राज्य की डिमांड छोड़ो, हम बात तो करो पहले आके। वो तो कहते नहीं पहले आप मानो फिर बात करेंगे, तो ऐसा है। लेकिन अभी भी इशू क्या है नागालैंड में, अभी भी मैंने जैसे आपको शुरू में बताया कि नागालैंड एक ऐसा एरिया है, अभी भी वहाँ पे इश्यूज हैं, तो वहाँ पे अभी भी पैरेलल गवर्नमेंट चलती है। पैरेलल गवर्नमेंट मतलब ग्रुप्स हैं, वो अपना ही राज चलाते हैं, स्टेट गवर्नमेंट और केंद्र सरकार का रूल ऑफ लॉ नहीं चलता है। फिर वहाँ पे सीज फायर वायलेशन अभी भी होते रहते हैं, जैसे जम्मू एंड कश्मीर में होते हैं। और एक और बात है कि जैसे 2015 में जो एक स्ट्राइक हुई थी क्रॉस बॉर्डर, जो हॉट परस्यूट वाला जो था, आ, सो जो हॉट परस्यूट था ये म्यांमार बॉर्डर के पार गए थे, राइट। तो यहीं पे फिर ये टोटली एक्सेप्ट किया था गवर्नमेंट ने कि हाँ yes we cross the border also. तो N S C N Khaplang जो है, N S C N Khaplang, इसके खिलाफ किया था क्योंकि ये म्यांमार से ऑपरेट कर रहे थे। फिर ये पूरी टाइमलाइन है, इसको अगर आप देखना चाहते हैं आप देख लेना, ये मैंने आपकी असिस्टेंस के लिए रखा है। तो जैसा और एक और चीज़ है, हाँ 2015 में पीस अकॉर्ड करा गया है, फ्रेमवर्क एग्रीमेंट। मैंने आपको बताया ना, सीज फायर का अलग होता है, पीस एग्रीमेंट अलग होता है। तो पीस एग्रीमेंट NSCN Isak, इसका मुविया, इसाक मुविया इनके साथ किया गया है। डिटेल्स अभी तक बाहर नहीं निकली और ये थोड़ा सा इस पर इशू भी है कि आप क्यों नहीं बता रहे हो, क्या बात हुई है, समझ आया। तो ये एक टाइमलाइन है, इसको आप पढ़ सकते हैं अगर आपको पढ़ना हो तो। सेम चीज़ है जो मैंने बताया है, देखो मेन मेन डेट्स है, 63 है फॉर्मेशन हुआ था, शिलोंग अग्रीमेंट हुआ, उसके बाद सीज फायर अग्रीमेंट NSIM के साथ, N S C I M, N S C N I M के साथ, ठीक है। फिर बंटवारा, ये फिजो का एन एन सी फॉर्म हुआ था। तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। ये तो प्री इंडिपेंडेंस है, तो अगर आपको करना है आप कर लेना। फिर एक Naga Peace Accord क्या चीज़ है, ये एक फ्रेमवर्क है 2015 का जो है फ्रेमवर्क है, भारत सरकार ने नेगोशिएट किया है N S C N I M के साथ। इसाक मुविया जो है national socialist council of Nagalim, Isak Muivah जो फैक्शन है उसके साथ, N S C N Khaplang के साथ ये नहीं है। बट इसके अंदर क्या क्या होगा वो अभी तक साइन नहीं हुआ है, सिर्फ एक फ्रेमवर्क साइन हुआ है, मतलब ऊपर ऊपर से बातें हुई हैं कि हाँ ये होगा, ये होगा, ये होता है फ्रेमवर्क। अंदर की चीज़ें जो हैं प्रॉपर रूल्स रेगुलेशंस, क्या आप करोगे क्या आप नहीं करोगे, आप आर्म्स कितने दोगे वगैरह वगैरह, ये सब डिसाइड नहीं हुआ है अभी, ओके। और अभी ये हुआ भी था, देखो 2019 में फरवरी में दिल्ली में एक रैली लाई गई थी कि फाइनलाइज करो इतनी जल्दी, मतलब इसको जल्दी से फाइनलाइज करो, ऑलरेडी 4 साल हो गए हैं।
तो नागालैंड में कौन से कौन से इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं जो वो हैं वहाँ पे और जिनको अनलॉफुल डिक्लेयर कर दिया गया है यू ए पी ए जो एक्ट है, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट 1967 के अंडर उनको अनलॉफुल अग्री, सॉरी डिक्लेयर कर दिया गया है या टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो N S C N Khaplang, N S C N I M, N S C N एक और ग्रुप है के एन और N S C N reformation. Alright, तो ये है। और इनको क्या-क्या बोला गया है कि देखो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है एन एस सी एन खापलांग, तभी तो इसको बॉर्डर के अक्रॉस परस्यू किया था, लेकिन N S C N I am और बाकी सबके साथ सीज फायर अग्रीमेंट है, तो इसको टेररिस्ट ब्रांड नहीं किया। तो ये था नागालैंड का। अब आगे बढ़ते हैं असम पे। <clears throat> तो ये असम स्टेट है, NORTH-EAST में कहाँ बैठा है देख लीजिए, और ये इनका लोकल मैप है। तो देखिए नागालैंड के बाद असम का इशू जो है वो है बहुत यू नो जो रीजन के लिए ख़तरनाक है। 1979 में स्टार्ट हुआ है Insurgency, हाँ Insurgency इशू नहीं, Insurgency कि जो लोग थे, लोकल लोग जो है असम के, उन्होंने बोला कि जो इलीगल लोग आके रखे हैं बांग्लादेश से, उनको असम से आप निकालिए। और एक मूवमेंट कौन लेके आया था या कौन चल रहा था, आंसू बोलते थे उसको, ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन। तो ये पहले सत्याग्रह कर रहे थे, नॉन वायलेंट चीज़ें कर रहे थे, बॉयकॉट कर रहे हैं, पिकेटिंग कर रहे हैं, धरना लगा के बैठे हैं, अरेस्ट करा लो, कर लो अरेस्ट, ऐसे ऐसे जो बेसिक सत्याग्रह जो गांधी जी फॉलो करते थे वो वाला। फिर उसके बाद क्या हुआ, 1985 में ये जो मूवमेंट थी 79 में जो स्टार्ट हुई थी, ये 1985 में ख़त्म हो गई थी क्योंकि एक असम अकॉर्ड साइन हो गया था। इसके अंदर क्या डिसाइड हुआ था कि जो कोई भी, कोई भी इंसान स्टेट के अंदर आया है इलीगली, जनवरी 1966 से लेके जैन, अ, मार्च 1971 तक ये रह सकता है, बट इसको वोटिंग राइट्स नहीं रहेंगे। लेकिन जो 1971 के बाद आए हैं वो पूरा बाहर, पूरा बाहर, मतलब स्टेट से बाहर सीधा। ये क्यों है? क्योंकि ये पॉलिटिकल आइडेंटिटी के बारे में है, वहाँ के जो स्टेट के जो लोकल्स हैं उनकी आइडेंटिटी के बारे में है, पॉलिटिकल आइडेंटिटी, सोशल आइडेंटिटी। वो लोग सोचते हैं कि हमारी जो पहचा-, पहचान है वही ख़त्म होती जा रही है, बाहर वाले आके रह रहे हैं, उन्होंने अपना स्टेट बना लिया है असम को, तो ये प्रॉब्लम है। ठीक है, मेन प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर, आइडेंटिटी का इशू है।
कि ये लोग अपनी आइडेंटिटी नहीं रख पा रहे हैं मेंटेन। तो लोग जो हैं, इंडिजिनस लोग जो हैं असम के, जो वहाँ रहते हैं सदियों से, वो सोचते हैं और फील करते हैं, और ये हो भी रहा है कि फ्यूचर में इलीगल माइग्रेंट इतने बढ़ जाएँगे कि वो पॉलिटिकल पावर सारी ले जाएँगे, वो मेजॉरिटी हो जाएँगे। क्योंकि मैंने जैसा बताया पॉलिटिकल आइडेंटिटी, तो ये लोग अपने ऊपर ही, आप समझ रहे हो ना, अपने ऊपर ही अपने पॉलिटिशियंस नहीं रख पाएँगे, माइग्रेंट्स वाले पॉलिटिशियंस आ जाएँगे। तो ये इशू है। आई होप ये समझ में आया हो। और काफ़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो आसाम का इंडिपेंडेंस भी चाहती हैं। उस अभी देखो ये टॉपिक है उल्फा का, United Liberation Front of Assam, तो ये टॉपिक इसका है। तो काफ़ी सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। एक्चुअली अभी क्या करेंगे हम लोग, जो अंदर इश्यूज है ना आसाम के, वो देखते हैं। तो जो उल्फा है ये 1979 में बनी थी, ये देखो 1979। तो 1979 में बने थे। ये क्या चाहते हैं, असम की इंडिपेंडेंस चाहते हैं और वहाँ पे एक सोशलिस्ट गवर्नमेंट चाहते हैं। लेकिन सक्सेसफुली एक बात हुई है कि केंद्रीय सरकार और राज्य सरकार और उल्फा ने एक अग्रीमेंट साइन किया है जिसके अंदर ऑपरेशंस वो सस्पेंड कर देंगे। इसको बोलते हैं suspended suspension of operation agreement, मतलब ये अटैक नहीं करेंगे किसी पे ऐसा। और सरकार ने क्या किया है, इनको बैन भी कर दिया है under UAPA act, unlawful activities prevention act. क्योंकि और उल्फा को ख़त्म करने के लिए इंडियन आर्मी ने भी काफ़ी ऑपरेशंस चलाए हैं और जो अभी भी चल रहे हैं असम में। <clears throat> क्योंकि उल्फा ने ये साइन तो कर दिया सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस, लेकिन फॉलो नहीं करते उसको बहुत ज़्यादा। बहुत सारे टेररिस्ट अटैक भी किए हैं इंडियन मिलिट्री पे भी। तो ये जो 1979 में आसू के साथ जो था ना, ये ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन, उसके साथ ये 1979 में पैदा हुई थी। तो देखो ये इशू पता है कहाँ कहाँ है, सिर्फ भारत में नहीं है, बांग्लादेश भी इनके ऊपर वो कर रहा है, प्रेशराइज डाल रहा है। और इंडिया को सपोर्ट भी किया है बांग्लादेश ने इस रीजन में पीस लाने के लिए। अब आप सोचोगे क्यों, क्योंकि ये असम और बांग्लादेश कनेक्ट होते हैं, बाउंड्री इनकी कनेक्ट होती है, तो उल्फा जो है वहाँ से ये लोग आते जाते रहते हैं, ठीक है। फिर आते हैं इशू ऑफ बोडोलैंड में। तो पहले समझते हैं बोडोस कौन है। ये एक सबसे ज़्यादा बड़ी कम्युनिटी है, लेकिन किसके अंदर, नोटिफाइड जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं उनके अंदर। नोटिफाइड शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो हैं असम में, उसमें सबसे बड़ी कम्युनिटी है बोडोस की। और बोडोस पाँच से छः परसेंट हैं असम की पॉपुलेशन के लिए। तो इन्होंने सेपरेट स्टेट के लिए एक अलग से इनको राज्य चाहिए। अराउंड अराउंड नाइनटीन एट्टीज़ के बीच में, लाइक 1984, 85 ऐसे इन्होंने स्टार्ट किया कि डिमांड करी कि हमें अलग से एक राज्य दो। और ये एक आर्म्ड स्ट्रगल था, और आर्म स्ट्रगल कैसा, मतलब बहुत बुरा था ये।
मतलब इस टाइम पे इन्होंने नॉन बोडोस को तो साफ ही कर दिया था ऑलमोस्ट, ओके, बहुत ज़्यादा किलिंग हुई थी। तो national democratic front of Bodoland ये क्या है? इसको बोडोलैंड सिक्योरिटी फोर्स भी बोलते हैं। ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, असम से काम कर रही है, जो चाहती है कि हम बोडोस का एक अलग से राज्य हो। और ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन किसने करा है? कहा है सेंटर ने कहा है। 1998 में ये फॉर्म हुई थी और ये बोलते हैं कि हम रिप्रेजेंट करते हैं बोडोस को, ये बोलते हैं, ओके। और ये देखो heart of the Bodo problem क्या है, जड़ पे क्या है। बोडो ट्राइब्स जो हैं वो नॉर्थ बैंक्स पे ब्रह्मपुत्र के, इसका मैं रीजन नेक्स्ट आपको फोटो में दिखाऊंगा, तो वहाँ पे रहते हैं। तो वहाँ पे बंगाली स्पीकिंग जो इमिग्रेंट्स आ रहे हैं ना, उनसे प्रॉब्लम आ रही है। अब मैंने आपको क्या बताया था, असम में जो बाहर के माइग्रेंट्स हैं उनसे इशू हो रहा है, तो असम में ही बोडोलैंड का है, तो बोडोलैंड भी वही इमिग्रेंट्स जो आ रहे हैं बंगाली स्पीकिंग, उनके खिलाफ ये स्ट्रगल है कि भैया तुम निकलो यहाँ से, मतलब ये उनका कहना है कि तुम निकलो, ये हमारा राज्य है, हमारी पॉलिटिकल आइडेंटिटी मेंटेन रखने दो हमें। तो यही, यही है कि नाइनटीन एटीज़ में भी यही हुआ था, जो नॉन बोडोज थे उन, यही इमिग्रेंट्स, उनके ऊपर हमला हुआ था, उनको मारा गया था। तो ये है कहाँ पे, ये देखो ब्रह्मपुत्र के ऊपर का रीजन है ये, ठीक है। हम्म, यहाँ पे इमेज थोड़ी क्रॉप हो गई, नेक्स्ट स्लाइड में इट्स फुल। तो 2003 में बोडो मिलिटेंट्स ने अपना वो अग्रीमेंट के हिसाब से एक अकॉर्ड हुआ था, बोडो अकॉर्ड, उसके हिसाब से फिर इन्होंने आर्म्स ले कर दिया, मतलब बोल दिया कि ठीक है चलो कोई नहीं, सीज फायर ऐसे। तो उसके बाद एक बोडोलैंड ट्राइबल काउंसिल बनाया गया सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर, जिसके अंदर इनको 40 सब्जेक्ट्स पे पावर दी गई और एक एरिया क्रिएट किया गया डिस्ट्रिक्ट का नाम, जिसका नाम है बोडोलैंड टेरिटोरियल एरियाज डिस्ट्रिक्ट 2003 में। तो ये बोडो अकॉर्ड है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। ये न्यूज़ में है बोडोलैंड अभी, अभी हम आगे देखेंगे, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता पढ़ना। ये क्यों इतना इशू बन गया था आफ्टर इंडिपेंडेंस बोडोलैंड का? क्योंकि जो इलीगल माइग्रेंट्स आते हैं वो क्या करते हैं, वो इनकी लैंड ले लेते हैं, राइट। फिर इनके साथ घुल मिलने लग जाते हैं ज़बरदस्ती, मतलब चाहे कल्चर मैच ना कर रहा हो, राइट, आइडियाज़ मैच ना कर रहे हो, कल्चर मैच ना कर रहा हो, वो फिर भी फोर्स्ड, मतलब एक तरीके से अपने आप को घुसाने की कोशिश करते हैं। और अगर वो ज़्यादा हो जाएंगे तो बोडोस का कल्चर लॉस हो जाएगा। कल्चर में क्या आ जाता है, जैसे लैंग्वेज आती है, राइट, कस्टम्स आते हैं, ये सब छूट जाएगा। तो आप सोचो मतलब उनकी एक इकोनॉमी उस पर असर पड़ रहा है, उनकी आइडेंटिटी पे असर पड़ रहा है, तो क्यों नहीं लड़ेंगे इस, वो लड़ेंगे ही अगर उनको लगेगा कि स्टेट उनके लिए काम नहीं कर रहा हित में। तो फिर बाद में उन्होंने लड़ा। और ये खासकर पता है कहाँ से आया था, ये 1985 के जो असम अकॉर्ड्स हुए थे उनसे इनको मोटिवेशन मिला था। तो इन्होंने भी एक वो बनाया था, एक ग्रुप बनाया था, तो उसके थ्रू बातें हुई थी। ओके, चलो आगे देखते हैं। लेकिन हाँ, अभी भी यहाँ पे, अ, 2012 में अगर आपको कुछ याद हो किसी स्टूडेंट को, तो 2012 में भी एक वायलेंस हुआ था काफ़ी ज़्यादा, जो मतलब इवन के मुंबई में भी दिखा था कि काफ़ी सारे नॉर्थ इंडियंस के खिलाफ, अ, रूमर फैला था कि you know उनके ऊपर मतलब हमला कर देंगे, तो वो काफ़ी सारे लोग चले गए थे, ओके, ट्रेन पकड़ के वापस। तो इतना असर होता है। तो देखो ये है बोडोलैंड टेरिटोरियल ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट, इसके अंदर चार डिस्ट्रिक्ट हैं, कोकराझार, चिरांग, बाक्सा, उदलगुरी। तो ये ब्रह्मपुत्र के ऊपर है, ऑलराइट। तो जो इसमें अनरेस्ट आया था बोडोलैंड में, वो असम अकॉर्ड के बाद आया था, जैसे मैंने बताया, ओके। तो असम अकॉर्ड के बाद ए बी एस यू, ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, ऑर्गेनाइजेशन बनी थी ऑल बोडो स्टूडेंट्स यूनियन। इन्होंने बोला कि नहीं, बोडोस को भी अब आप स्टेट दो, असम अकॉर्ड आपने कर लिया, अब हमें भी दो, हमें भी चाहिए। तो ये इनका इशू वहाँ से उठा था स्टेटहुड का। अभी ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली 2020 में ही जनवरी में इसी साल यहाँ पे अग्रीमेंट हुआ है, एक काफ़ी बड़ा अग्रीमेंट हुआ है। अच्छा, उससे पहले मैं आपको एक बता दूं, बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल है, ये आपने, अ, देख लिया, इसमें चार डिस्ट्रिक्ट हैं। फिर उसके बाद बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट, ये जस्ट, अ, रिवीजन के लिए बता रहा हूँ। तो क्या हुआ है अभी, सेंट्रल गवर्नमेंट, असम, असम गवर्नमेंट और बोडो ग्रुप्स ने, और जो भी थे national democratic front of Bodoland NDFB के पार्ट जो थे, सबने, सबने मिलके एक अग्रीमेंट किया है, ठीक है। और, और डिस्ट्रिक्ट रीड्रॉ करेंगे किसको, बी टी ए डी को, इसलिए मैंने आपको ये भी बताया था, बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट, और इसको रीनेम करेंगे बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन के नाम से असम में। तो बी टैड क्या है, मैंने आपको बताया, चार डिस्ट्रिक्ट पे है, कोकराझार, चिरांग, बक्सा और उदलगुरी। और जो ये बी टैड है ये सिक्स्थ शेड्यूल के अंडर आता है। और अब जो ये रीजन रहेंगे ना बी टी आर के, इनके ऊपर सी ए ए अप्लाई नहीं होगा, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 जो है वो अप्लाई नहीं होगा। तो ये बोडोलैंड का इशू न्यूज़ में है, इस साल अग्रीमेंट हुआ है, तो कुछ ना कुछ सवाल ऊपर नीचे से बन सकता है। डायरेक्ट नहीं आएगा इस टॉपिक पे, कुछ आगे पीछे वो पूछ लेंगे कि इस रीजन में क्या हुआ है, क्यों इश्यूज हो रहे हैं, ऐसा पूछ सकते हैं, सोल्यूशंस क्या और दे सकते हो, या फिर और अग्रीमेंट होने चाहिए, या फिर ओवरऑल सिक्योरिटी इशू असम की क्या है। तो ऐसे करके कुछ अगल बगल का पूछ लेंगे, डायरेक्टली, डायरेक्टली ये नहीं पूछेंगे। UPSC यही करता है, ये न्यूज़ में आया ना तो आपको अगल बगल की चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, जैसे बी टैट क्या है, सिक्स शेड्यूल क्या है, वो सिक्स शेड्यूल पे कुछ पूछ सकते हैं, और उसमें पूछेंगे ही नहीं कि बोडो, बोडोलैंड में अभी न्यूज़ में क्या आया, बोडोलैंड की वजह से सिक्स शेड्यूल न्यूज़ में आया, तो वो सिक्स शेड्यूल पे कुछ पूछ लेंगे आपको। NORTH-EAST से रिलेटेड होगा वो आपको लिखना पड़ेगा उसमें। तो ऐसे पूछ लेती है UPSC, डायरेक्ट नहीं पूछेगी। डायरेक्ट पूछ लिया तो बहुत अच्छी बात है, तो वो ईजी क्वेश्चन हो जाएगा, और ईजी तो UPSC की डिक्शनरी में नहीं है, है ना। फिर असम में और क्या इश्यूज हैं, NRC, national register of citizens, ये भी इसी चक्कर में आया था, इमिग्रेशन के चक्कर में। तो एनआरसी क्या है, वो एक लिस्ट है, 1951 में बनी थी सेंसस के ऊपर। तो 1980s में असम का, जैसे मैंने आपको बताया, वहाँ स्ट्रगल, अ, इश्यूज चल रहे थे, इसलिए 85 में असम अकॉर्ड हुआ था। तो यही इशू था कि फॉरेनर्स को भगाओ यहाँ से, उनको सीधा बोलते थे वो। वो कहते थे कि काफ़ी सारा माइग्रेशन हो रहा है असम में और इसकी वजह से हमारी जो आइडेंटिटी है वो ख़त्म होने के उसमें है, कगार पे। ओके, और ये जो इ-, इसको फिर बाद में डिमांड बढ़ने लगी कि इसको आप अपडेट करिए। और असम में पता है माइग्रेशन एक्चुअली ये नहीं है सिर्फ इंडिपेंडेंस से चल रहा है, बहुत पहले से चल रहा है, कॉलोनियल टाइम से भी, ब्रिटिशर्स टाइम से चल रहा है। फिर उसके बाद बॉर्डर स्टेट है इंडिया में, बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है, तो और इसमें आते हैं, तो ये इशू है। तो एनआरसी का जो इशू है सुप्रीम कोर्ट में 2013 में लिया गया था और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने फिर बोला कि अब इसको आप अपडेट करिए, 2013 में बोल दिया। ओके, तो ये है। और क्यों सेपरेट अलग से क्यों चाहिए, वही जैसे मैंने आपको बताया माइग्रेशन बहुत इसका मतलब 100 साल से चलता आ रहा है। ब्रिटिश रूल में असम को बंगाल के साथ मर्ज कर दिया था एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए, तो वहाँ से फिर माइग्रेशन होने लगा। फिर 1826 से 1947 में ब्रिटिशर्स काफ़ी सारे असम में चीप लेबर लाते रहे चाय बनाने के लिए, टी प्लांटेशंस जो थी वहाँ पर वो लोग लेके आने लगे काम करने के लिए। तो माइग्रेशन कहाँ कहाँ से हुआ, ब्रिटिशर्स के, एक तो ब्रिटिशर्स लेकर आए, फिर ब्रिटिशर्स के बाद भी हुआ। ब्रिटिशर्स के बाद कैसे हुआ, पहले तो पार्टीशन हुआ, राइट, फिर उसके बाद ईस्ट पाकिस्तान से, मतलब वही फर्स्ट स्टेप क्या था, पार्टीशन और ईस्ट पाकिस्तान के साथ हुआ। बांग्लादेश जो है वो पहले ईस्ट पाकिस्तान था, तो पार्टीशन हुआ, वहाँ से लोग आए। फिर उसके बाद जब बांग्लादेश बना 1971 में, उसके बाद फिर से लोग आए, ठीक है। इसके बाद फिर एजिटेशन स्टार्ट हुई 1979 से 1985 तक, किसकी, किसके अंडर, आसू के अंदर, ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन। और फिर उसके बाद बना असम अकॉर्ड, जिसके अंतर्गत ये डिसाइड हुआ कि इलीगल माइग्रेंट्स जो आए हैं उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा, उनको वापस भेजा जाएगा। तो ये है सारी कहानी। और फिर इसी के अंदर बाकी चीज़ें देखिए आप, एनआरसी को देखिए, बोडोलैंड का इशू देखिए, उससे कनेक्टेड है, सब कनेक्टेड है। तो ये स्टोरी है।
और एनआरसी भी आपको पता है न्यूज़ में रहा है, है ना। तो ये पूरी स्टोरी है। आई होप अब आपको थोड़ा थोड़ा कनेक्ट हो रहा हो एनआरसी, असम अकॉर्ड और बोडोलैंड इशू। और असम में अब कौन से कौन से Insurgency के ग्रुप्स हैं और उनको यूएपीए के अंडर किस किस को बैन किया गया है। उल्फा है, ये तो बहुत टेररिस्ट एकदम है सब कुछ, ये तो मतलब ऐसे ही है। फिर एनडीएफबी भी बहुत खतरनाक है, ये भी बहुत हमला करते हैं। Kamtapur liberation organisation not so prominent, but इसको भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार किया गया है। तो इस तीनों को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार किया गया बिकॉज ये हमला करते हैं। उल्फा तो बहुत एक्टिव है अभी भी। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेट पे, मणिपुर पे। ओके, इसका लोकेशन देख लीजिए। मणिपुर में बहुत इश्यूज हैं, बहुत छोटे छोटे फैक्शंस हैं, बहुत लड़ाइयाँ हो रही हैं, काफ़ी वायलेंट स्टेट है। तो इसको भी थोड़ा सा देखते हैं अच्छे से। तो मणिपुर में मैती ट्राइब है, कुकी ट्राइब है, नागा ट्राइब है और ये अलग अलग रीजन में है। मैती मेजॉरिटी है, 60% लोग ये हैं, ये रहते हैं प्लेन में। नागा और कुकीज़ जो हैं ये रहते हैं हिल में, ओके, पहाड़ियों में रहते हैं। जो मैती ट्राइब है वो प्लेन्स में रहती है। तो इनके लिए इनको ये भी एक सेपरेट स्टेट चाहते हैं। तो सेपरेट स्टेट के लिए जो Insurgency थी वो 1964 में बनी थी और उसके बाद डिमांड्स के हिसाब से 72 में मणिपुर को स्टेटहुड दे दिया गया था। लेकिन अभी भी काफ़ी ज़्यादा वायलेंट ग्रुप्स हैं, नॉन वायलेंट्स भी ग्रुप हैं जो इंडिपेंडेंस मांग रहे हैं इंडिया से, वो चाहते हैं पूरा अलग होना। फिर 1999 में कुछ ये मिल बांट के कुछ ऐसे बन गए थे, मणिपुर पीपल लिबरेशन फ्रंट, ये इन्होंने एक ग्रुप बना लिया था। ये ऐसा नहीं है कि सब एक ही इंस्टीट्यूशन बन गए हैं या ऑर्गेनाइजेशन बन गए हैं, ये एक ग्रुप है, जैसे आपका व्हाट्सएप ग्रुप होता है, तो ये एक ग्रुप बना लिया इन्होंने। और आज की तारीख में मणिपुर एक one of the worst case है NORTH-EAST में मिलिटेंसी के संदर्भ में। तो बहुत सारे मिलिटेंट ग्रुप हैं स्टेट में और सबसे बड़ा लफड़ा ये है कि ये एक तो सरकार के खिलाफ भी लड़ रहे हैं और ये एक दूसरे के खिलाफ भी लड़ते रहते हैं। और एक और लफड़ा है कि ये लोग का इरादा भी एक नहीं है। नागाज जो हैं ये मणिपुर का एक पार्ट लेके नागालैंड के साथ मर्ज करना चाहते हैं, जो मैती लोगों को मंजूर नहीं है। मैती लोग क्या चाहते हैं कि पूरा स्टेट ऐसे का ऐसा ही रहे, अखंड रहे और अलग हो जाए पूरा भारत से। तो ऐसी बहुत सारी टेंशन्स होती हैं, नागास, कुकीज़, मैतीज, मुस्लिम्स, इनके बीच में लड़ाइयाँ होती रहती हैं क्योंकि बहुत सारे ग्रुप हैं वहाँ पे। NORTH-EAST के दूसरे कन्फ्लिक्ट से काफ़ी अलग है।
NORTH-EAST के दूसरे जो कन्फ्लिक्ट्स हैं उनसे काफ़ी अलग है, क्योंकि इसके मणिपुर में काफ़ी सरेंडर्स नहीं देखे गए हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जो लीडर्स हैं उन्होंने अपने कार्डर्स पे, अपने सोल्जर्स पे, सो कॉल्ड सोल्जर्स, असली सोल्जर्स नहीं है वो, तो सो कॉल्ड सोल्जर्स पे, that's my opinion, but yes they also do not fit the definition जो सोल्जर की एक डेफिनेशन होती है। सो, आगे बढ़ते हैं। अभी मैं आपको लेके जाता हूँ 2019 में जो मणिपुर के गवर्नर थे, गवर्नर की स्पीच पे। तो इन्होंने कहा है कि अभी आजकल ये देखा जा रहा है कि चेंज हो रहा है थोड़ा, किस चीज़ में, आइडियोलॉजी में। अब वो Insurgency से हटके टेररिज्म पे जा रहे हैं, बॉम्ब लगा रहे हैं स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पे, सिविलियंस को, इनोसेंट जिनका कोई कसूर नहीं, तो उनके ऊपर भी अटैक हो रहा है। नेशनल हाईवेज पे अटैक हो रहा है, एक्सटॉर्शन किया जा रहा है ऑफिशियल्स पे, पैसे उनसे ऐंठे जा रहे हैं। फिर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस है, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम्स हैं। तो ये सब जो है इंटरनल सिक्योरिटी के इशू को और बढ़ावा दे सकते हैं। और मणिपुर इसी वजह से एक one of the most troubled state है जहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं NORTH-EAST में। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुई है because well directed counter insurgency measures, मतलब अच्छे तरीके से Insurgency को टैकल करने के लिए, उससे उसको डिफीट करने के लिए जो ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं वो सक्सेसफुल हो भी रहे हैं। तो ये स्थिति है अभी। तो देखो NORTH-EAST में जैसा मैंने आपको बताया कि NORTH-EAST को छोड़ के मणिपुर के जो रेबल्स हैं वो डिफेक्शन नहीं करते हैं और उनकी ना इंटेलिजेंस बहुत अच्छी है, और रेबल्स जो हैं वो लोकल पुलिस पे भी ज़्यादा हमला नहीं करते। तो उसकी वजह से क्या होता है, वो जो लोकल सपोर्ट रहता है उनको, लेकिन उनके लिए जो फंडिंग है ना मेन, वो आती है एक्सटॉर्शन से। जो टेम्पल्स हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, बिजनेसमैन हैं या वुमेन, बिजनेस वुमेन, उनसे इलीगली मतलब ये पैसा छीनते हैं सिक्योरिटी के नाम पे कि आप पे हमला नहीं करेंगे, आप पैसा दो। तो देखो under UAPA, unlawful activities prevention act, centre ने किन किन ऑर्गेनाइजेशंस को टेररिस्ट बोला है, सारों को ही बोला है, जो भी है ना इसमें सबको बोला है। United Nation Liberation Front, People's Liberation, Liberation Army for of Manipur, सबको बोल दिया है। प्रीपक, ये भी एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है यहाँ पे, सॉरी ऑर्गेनाइजेशन, ये सब। अब आते हैं मेघालय पे, इसका लोकेशन देख लो। मेघालय में बहुत कम Insurgency है, ये अच्छी बात है, ये स्टेट थोड़ा शांत है अब इस रीजन के हिसाब से। लेकिन इसमें भी थोड़े बहुत इश्यूज आ जाते हैं क्योंकि इसमें भी ट्राइब्स एक दूसरे से थोड़े झड़प में आ जाते हैं, ओके। और खासकर ट्राइबल इधर लिखता हूँ, ट्राइबल वर्सेस नॉन ट्राइबल, ये भी है इशू, ठीक है। फिर बहुत सारी करप्शन भी है और बहुत सारे बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स भी आ रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ लोग आते हैं अपनी ज़िंदगी काटने के लिए, क्रिमिनल्स भी आते हैं, तो उनसे बहुत बड़ा इनको प्रॉब्लम है। और सीधी सी बात है, होगा क्यों नहीं होगा। और इससे बात यही है, अगेन यहाँ पे यही डर है कि जो इमिग्रेंट आ रहे हैं कहीं वही हमको माइनॉरिटी ना बना दे। ये कौन सोचता है? मेघालय की ट्राइब्स। फिर जैसे मैंने आपको बताया था, गारो खासी वहाँ पे जयंती जयंती आप पढ़ते हैं ना ज्योग्राफी में पहाड़ियाँ, तो वही जो ट्राइब्स हैं और नॉन ट्राइबल्स के साथ बहुत इश्यूज हो रहे हैं, ठीक है। और अभी तक Insurgency में बदला नहीं है, बदल सकता है, समझ रहे हो, ध्यान से पढ़ो, ये Insurgency में बदला नहीं है, बढ़ सकता है, बदल सकता है। फिर यहाँ पे मेघालय में कौन सी कौन सी हैं ऑर्गेनाइजेशन? हाउन ट्रेप, सॉरी हैनी trap, national liberation council H N L C, Garo national liberation army G N L A. तो एक को बोल दिया है अनलॉफुल एच एन एल सी को, गारो नेशनल लिबरेशन आर्मी को बोल दिया है terrorist organisation. Next Arunachal Pradesh, again location ध्यान में, फिर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे दूसरे जो ऑर्गेनाइजेशन वो है वो बहुत एक्टिव हैं, एन एस सी एन एक्टिव है, I am active है, फिर उल्फा एक्टिव है यहाँ पे। तो देखो एन एस सी एन का क्या है, अरुणाचल में जो तीन ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट हैं, ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ओके, ऊपर की तरफ तिराप, चंगलांग, लोंगडिंग, ये जो है इनमें हमेशा डर बैठा रहता है क्योंकि यहाँ पे एन एस सी एन है, यहाँ पे जो किडनैपिंग करते हैं, एक्सटॉर्शन करते हैं, फ्यूड फैलाते हैं, मतलब एक दूसरे में वो करते हैं कि हम ऊपर या तुम ऊपर, तो अपने अंदर भी एन एस सी एन फाइट करता रहता है। दो है ना N S C N, I am और खापलांग, तो ये भी अपना लड़ाई करते रहते हैं। और N S C I, N S C N I M जो है इसाक मुगिया, ये नागालिम बनाना चाहते हैं, और ये जो पार्ट है ना अरुणाचल का ऊपर का ये वाला, उसको भी साथ में नागालिम में लेना चाहते हैं। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट है तिराप, चांगलांग और लोंगडिंग, ये हमेशा इनमें डर बैठा रहता है कि ये क्या हमला कर दें। फिर उसके बाद इन दोनों नागा आउटफिट्स के अलावा ULFA, United Nation sorry United Liberation Front of Assam, ये भी यहाँ पर है, और यहाँ पे ये अरुणाचल से रास्ता करते हैं, मतलब ट्रांजिट रूट है। उल्फा यहाँ पे ट्रैवल करके कहीं और जाने के लिए इस रास्ते को यूज़ करता है। लेकिन ये थोड़ा पीसफुल रहा है 2001 के बाद, क्योंकि वहाँ पे सीज फायर हुआ था। किसके साथ? एन एस सी एन खापलांग के साथ, जो तिराप डिस्ट्रिक्ट में एक्टिव था। एक बार मैं आपको दिखाई देता हूँ, तो ये चांगलिंग है, ये तिराप है, ये लॉन्गडिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे, तो यहाँ पे हमेशा एक डर रहता है बना हुआ कि यहाँ पे ये एन एस सी एन खापलांग और N S C N Isak Muivah आके अटैक ना कर दे, ऐसा चलता रहता है। लेकिन अब क्या हुआ, जो 2001 में जो सीज फायर था वो इन्होंने 2015 में साइन करने से मना कर दिया और आर्मी पे बहुत बड़ा हमला भी किया। तो ऐसी एक्टिविटीज चल रही हैं अरुणाचल प्रदेश में। ओके, फिर आते हैं मिजोरम पे। मिजोरम का लोकेशन देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं। ये स्टेट एक सक्सेस स्टोरी है Insurgency को सॉल्व करने के लिए और उसके बाद जो डेवलपमेंट लाया जा सकता है, विकास लाया जा सकता है, उसके लिए भी। तो यहाँ पे भी स्टेटहुड का डिमांड था, तो वो 1986 में एक पीस डील साइन हुई थी, उसके बाद स्टेट बना था। स्टेट कब बना था? 1987 पे। तेईसवां स्टेट था भारत का। फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट कॉन्स्टिट्यूशन में करी गई 1986 में। उसके बाद फरवरी 20 1987 में एग्जिस्टेंस में आया। उसके बाद क्या हुआ, स्टेट आने के बाद काफ़ी स्टेबिलिटी आई और उसके बाद अथॉरिटीज़ काफ़ी यहाँ पे डेवलपमेंट भी लेकर आई, एग्रीकल्चर में भी और इकोनॉमी में भी। लेकिन इश्यूज़ क्या क्या आ सकते हैं, पोटेंशियल एरियाज जो हैं जहाँ पे इश्यूज बन सकता है वो है इकोनॉमिक डिस्पैरिटी, मतलब इनइक्वालिटी आ रही है और कुछ ट्राइब्स जो हैं वो शेड्यूल ट्राइब का रिकग्निशन चाहते हैं और कईयों को मिल रहा है, कईयों को नहीं मिल रहा है, क्योंकि शेड्यूल ट्राइब पे रिजर्वेशन मिलता है ना गवर्नमेंट जॉब्स में, तो उस चक्कर में यहाँ पे बहुत ज़्यादा इश्यूज हैं। बट Insurgency नहीं बनाए, फाइटिंग नहीं हो रही है, बंदूकें लेके मार नहीं रहे एक दूसरे को। नेक्स्ट स्टेट पे आते हैं त्रिपुरा, लोकेशन देख लीजिए। तो यहाँ पे भी ये एक इशू आया है कि जैसे ये बॉर्डर पे है बांग्लादेश के साथ, तो यहाँ पे भी ये इशू है कि यहाँ पे भी माइग्रेशन हुआ, पाकिस्तान जो था ईस्ट पाकिस्तान, वहाँ से माइग्रेशन हुआ, तो उसकी वजह से टेंशन्स हुई लोकल वर्सेस माइग्रेंट्स। उस टेंशन की वजह से Tripura national volunteers extremist outfit एक बनी, लेकिन सरकार ने इसमें इंटरवीन किया, सरकार आई, उन्होंने बातें करी, उसके बाद सिक्स शेड्यूल में शेड्यूल काउंसिल बनाया, ट्राइबल एरियाज को लैंड रिफॉर्म के अंडर लाया ताकि उनको ज़मीन मिले, वो इकोनॉमी बन पड़े वहाँ पे। तो उसकी वजह से ये ग्रुप्स पे इतना अट्रैक्ट नहीं हुए। कौन से ग्रुप्स? एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स जो होते हैं, ये वाला। बट अभी भी इशू है क्योंकि ट्राइबल जो है अभी भी थोड़े खफा हैं, क्योंकि उनके ऊपर मॉडर्न जो आइडियाज़ हैं वो थोपे जा रहे हैं और लोकल कस्टम्स उनके दबाए जा रहे हैं। तो ये एक इशू है। देखिए ट्राइबल्स का इशू होता ही है, अगर उनको आप थोपोगे कुछ, उनकी मर्जी के बिना कुछ करोगे तो वो ऑब्वियसली उनको लगेगा कि आप उनके कल्चर को तोड़ रहे हो।
और जैसे मैंने आपको बताया बांग्लादेशी बॉर्डर के पास है, तो ये एक स्मगलिंग का रूट है। मिलिटेंट्स जो दूसरे राज्यों में है उनको सप्लाई होता है यहाँ से वेपन्स, तो ये एक कंसर्न है security, internal security concern, right. फिर वही बॉर्डर की वजह से बंगाली स्पीकिंग जो लोग हैं उनको आउटसाइडर माना जाता है। वो हैं भी अगर दूसरी देश से आ रहे हैं ना, वो तो हैं ही, तो उनको, उनके खिलाफ भी यहाँ पे वो है, बहुत गुस्सा है कि क्यों आ रहे हो। और ऊपर से एक और लफड़ा होता है कि जो दूसरे स्टेट्स हैं वहाँ पे Insurgency चल रही है, तो वहाँ से लोग आके मिजोरम में आ रहे हैं, सॉरी मिजोरम से आ रहे हैं, ठीक है। तो ये भी इशू है। त्रिपुरा में भी दो एसोसिएशन, एसोसिएशंस हैं, all Tripura tiger force, national liberation front of Tripura, तो ये भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, अनलॉफुल है। सिक्किम लोकेशन देख लीजिए, फाइनल स्टेट। तो देखिए पहले मैं आपको बता दूं, Sikkim is free from insurgency, यहाँ पे है नहीं, और इनकी बहुत डेवलपमेंट भी है, यहाँ पे हाई डेवलपमेंट है, और काफ़ी ज़्यादा इनके जो एथनिक ग्रुप्स हैं सिक्किम में, जो एथनिक ग्रुप्स हैं अलग-अलग कल्चर के लोग, लेपचास, भूटियाज, नेपालीज, तो उनके साथ भी इन्होंने बैलेंस बना के रखा है, साथ लेके चला है। डेवलपमेंट काफ़ी हाई है, एम्प्लॉयमेंट काफ़ी हाई है, तो उसकी वजह से स्थिरता है, एक राज्य में स्टेबिलिटी है। तो ये सब इश्यूज हैं। फाइनली हमने सारे स्टेट्स को देख लिया है जो भी NORTH-EAST में है, जहाँ पे भी Insurgency छुई भी है। सिक्किम जैसे स्टेट को भी लिया है, ऑल्दो बहुत लोग इग्नोर कर देते हैं इसको, बट बताना ज़रूरी होता है। अब क्या है, आपके दिमाग में रहेगा, उससे क्या है, आप इसको कंक्लूजन में लिख सकते हो कि यहाँ पर भी एथनिक ग्रुप्स हैं, यहाँ पे भी लोगों को बांट के नहीं मिला, मिला के रखा है। तो कंक्लूजन क्या है, देखो नॉन लोकल जो लोग हैं उनके साथ लड़ाई है लोगों की, local versus non local. Ethnic issues हैं, मतलब एक कल्चरल ग्रुप दूसरे कल्चरल ग्रुप से लड़ाई कर रहा है, एक ट्राइब दूसरे ट्राइब से। इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, तो इससे क्या है, जो Insurgency वाले लोग हैं, जो हमला करने वाले ग्रुप्स हैं, उनको सपोर्ट मिलता है, और सपोर्ट तो मिलता ही है, और इसी से Insurgency फैली भी रहती है, चलती भी रहती है। फिर और भी पॉइंट है कि यहाँ पे जो रीजन है नेचुरल रिसोर्सेज में बहुत अच्छा है, बहुत यहाँ पे रिसोर्सेज है, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था इसी लेक्चर के। तो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन कम है, क्योंकि एक तो पहाड़ी इलाका है, मैंने आपको बताया था, बहुत जो मैक्सिमम एरिया है वो पहाड़ी इलाका है, प्लेन्स कम है। तो इसमें अगर इन्वेस्ट की जाए, ऐसा तो है नहीं कि पहाड़ों पर डेवलपमेंट नहीं होती, होती है, नीचे हो सकती है, एकदम चोटी पे क्यों जाना। तो जो प्लेन्स हैं, जो सेमी प्लेन्स हैं, उन पे जाके तो करें, तो वहाँ से क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट आएगी, डेवलपमेंट होगी, जो सिक्किम एक रोल मॉडल बन सकता है ना इस एरिया के लिए।
ठीक है, तो सरकार को क्या करना चाहिए, थोड़ी सी पॉलिसीज ऐसी लानी चाहिए जो रीजन के लिए बनी हो, जो ऐसा नहीं है कि आप दिल्ली से बैठ के बना रहे हैं, कभी NORTH-EAST में आए नहीं, रहे नहीं, थोड़ा ट्रैवल करो वहाँ पे, देखो लोग ये प्रॉब्लम क्या है, बातें करो, है ना, ऐसे ऐसे करके सोल्यूशन निकाला जाए। सिर्फ सिक्योरिटी बढ़ाने से नहीं होगा, यहाँ पे भी डेवलपमेंट चाहिए। ओके, और ये बहुत अभी तक अभी 10-20 साल में थोड़ा चेंज हुआ है, लेकिन उससे पहले तो NORTH-EAST पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता था तब तक, मतलब डेवलपमेंट के संदर्भ में उसको सिर्फ security law and order problem ही देखा जाता था। तो अगर इसको चेंज नहीं किया, जैसे अभी धीरे-धीरे जागरूकता आ रही है, एक्ट ईस्ट कर रहे हैं, नए-नए ब्रिज बन रहे हैं, अरुणाचल में भी बन रहे हैं, है ना, तो बहुत सारी चीज़ें जो ऐसी डेवलपमेंट की हैं वो लाई जा रही हैं, वो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। तो प्रॉब्लम ये है कि अभी ध्यान बटना शुरू हुआ है, ध्यान सॉरी बटना नहीं, ध्यान इस पे अभी शुरू हुआ है कि ये एक डेवलपमेंट इशू भी है। तो पिछले 10-15 साल में ऐसी जागरूकता आई है और ये बहुत अच्छी चीज़ है, तो इसी पे चलना है। अगर इसको सिर्फ सिक्योरिटी प्रॉब्लम रखेंगे तो ये सॉल्व नहीं होने वाला है, क्योंकि एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, वायलेंस बिगेट्स वायलेंस, मतलब अगर आप वायलेंस करोगे वायलेंस ही आपको पलट के आएगा। ओके, चलो फटाफट रिव्यू कर लेते हैं, बहुत स्लाइड्स हो गई। <laughs> आई होप आप लोग बोर ना हुए हो, थोड़ा इंटरेस्टिंग रहा हो। चलो, I have tried to make slides interesting ताकि हर उसमें कुछ थोड़ी अलग फोटो दिखे, अलग थोड़ा पैटर्न दिखे, तो विजुअली आप कम से कम बोर ना हो। तो पहले हमने देखा 8 स्टेट्स होते हैं, सेवन सिस्टर्स के बारे में पढ़ा, जोग्राफिकली थोड़ा देखा, इंटरनेशनल क्या है थोड़ा सा, थोड़ा सा बता दिया, बिकॉज देखो ये पर्सपेक्टिव होता है, ये कंटेक्स्ट होता है, यही चीज़ आपको आगे याद रहेगी स्टोरी की तरह। फिर हमने डेफिनेशंस देखी, Insurgency की देखी, मिलिटेंसी की देखी, कैटेगरीज यहाँ पे कन्फ्लिक्ट की, मतलब NORTH-EAST में कौन से कौन से टाइप के कन्फ्लिक्ट होते हैं, 3 टाइप मैंने आपको बताए। सब रीजनल कैसे होता है, देखो NORTH-EAST एक रीजन है, मैं जस्ट ऐसे बता रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा अलग लग रहा होगा। तो सब रीजनल मतलब रीजन के अंदर के इश्यूज, तो NORTH-EAST जैसे एक रीजन है तो उसी के अंदर और भी इश्यूज होते रहते हैं, जो एथनिक कन्फ्लिक्ट नहीं हो, जो नेशनल कन्फ्लिक्ट ना हो। नेशनल लेवल पे क्या हो जाता है, जहाँ पे वो स्टेट मांगने लग जाते हैं। एथनिक मतलब एक ट्राइब दूसरे ट्राइब से लड़ रही है। सब रीजनल मतलब जो एक स्टेट है वो स्टेट के अंदर अपने आप को, सॉरी एक ग्रुप है वो एक स्टेट में अपने आप को ज़्यादा बनाना चाहता है आगे, ऐसे मतलब वो तो रीजन तक ही रहता है, वो स्टेट के साथ, राज्य सरकार के साथ कन्फ्लिक्ट में आता है। नेशनल कन्फ्लिक्ट में वो केंद्रीय सरकार के साथ लफड़े में आते हैं, ऐसे मतलब। और ये भी हो सकता है सब रीजनल कन्फ्लिक्ट में आप बोल सकते हो वो ज़्यादातर एक ही स्टेट में रहते हैं, ऐसे।
और नेशनल में वो एक स्टेट से दूसरे में चले जाते हैं। फिर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखा हमने, इसको दो पार्ट में बांटा। प्री इंडिपेंडेंस ब्रिटिशर्स ने क्या क्या किया और उनकी वजह से क्या हुआ, पोस्ट इंडिपेंडेंस क्या रहा है। अंगामी जापू फिजो ये एक इम्पॉर्टेंट उसमें रहे हैं, ठीक है, फिगर हैं। फिर उसके बाद all parties hill leader conference. फिर सिचुएशन क्या है अभी, Insurgency के हमले घट रहे हैं, उसके इंसिडेंसेस घट रहे हैं। स्टेट वाइज हमने समझने की कोशिश करी, नागालैंड की स्टोरी समझी, ओके, टाइमलाइन समझी। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसके बाद तो काफ़ी सारी इजी हो गए। तो कॉम्प्लिकेटेड मैंने पहले पढ़ाया है क्योंकि लेक्चर के टाइम पे शुरू में थोड़ा ध्यान ज़्यादा रहता है और एक्टिव ज़्यादा रहता है इंसान। तो पहले मैंने हार्ड वाले समझा दिए, उसके बाद बाकी आपने देखा होगा, बाकी तो आगे पपलू से ही थे <laughs> बहुत ईजी ईजी से थे। तो स्टेट कैसे बना, टाइमलाइन क्या है, Naga Peace Accord क्या है, कौन सी कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ एक्टिव हैं। आसाम को भी ऐसे ही समझा, हिस्ट्री समझी, वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस कौन सी हैं और इश्यूज कौन से हैं। बोडोलैंड का है, राइट, पूरा डिटेल में देख लिया। उसके बाद यहाँ पे अभी ये अग्रीमेंट हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में किसी तरीके से आ सकता है। एनआरसी क्या है, उसके बाद कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस, मणिपुर में क्या इश्यूज हैं, ठीक है, ये गवर्नर की स्पीच से डायरेक्ट उठाया गया है, यहाँ पे क्या इश्यूज है वो बता दिए। मेघालय को हमने देख लिया। अरुणाचल अपना कुछ नहीं है इनका, बाहर से जो इश्यूज आए हैं, एनएससीएन के दो फैक्शंस हैं, मतलब दो ग्रुप्स, ये हमने देखा कहाँ पे एक्टिव हैं। मिजोरम, ये जो बॉर्डर से जुड़ा रहता है उसमें तो और थोड़ी तकलीफें होती हैं। त्रिपुरा एंड सिक्किम, ओके। फिर हमने कंक्लूजन देखा। तो thank you so much, thank you for your patience. I hope कुछ सीखने मिला हो, थोड़ा इंटरेस्टिंग रहा हो। चलो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं एवरीबॉडी, ठीक है, चलो बाय बाय, टेक केयर।